Students, welcome back to the digital classroom of IIB. बेटा आज अपन एक टॉपिक स्टार्ट करेंगे, that is biotechnology its principles and process. बात क्लियर है क्या बेटा? बेटा ये एनसीईआरटी के अंदर एक यूनिट के नाम से दिया गया है, इसके अंदर दो चैप्टर है, biotechnology its principle and process and दूसरा biotechnology and its application. State board में ये एक ही सिंगल चैप्टर है। बात क्लियर है क्या बेटा? चलो अब याद रखो बेटा, बेटा BIOTECHNOLOGY, बायो का मतलब क्या होता है बेटा? लिविंग। टेक्नोलॉजी का मतलब क्या है बेटा? इंजीनियरिंग। बात क्लियर है क्या बेटा? सो that's basically bio का मतलब है लिविंग एंड बेसिकली टेक्नोलॉजी का मतलब है बेटा इंजीनियरिंग या फिर चेंजेस। बात क्लियर है क्या बेटा? यस और no? Because technology bring changes. बात क्लियर है क्या बेटा? यस और नो? तो changing in living organism that is basically called as biotechnology. क्या बोलते हैं उसको बेटा? BIOTECHNOLOGY. बात क्लियर है क्या बेटा? यस और नो? बेटा BIOTECHNOLOGY को करेक्टली डिफाइन कैसे करते हैं बेटा? यूज ऑफ लिविंग ऑर्गेनिज्म और एंजाइम। वापिस से क्या बोला मैंने? यूज ऑफ लिविंग ऑर्गेनिज्म और enzyme, use of living organism और enzyme, use of living organism और एंजाइम। बात क्लियर है क्या बेटा? यस और no? To make a product और a process, to make a product और अ प्रोसेस। बात क्लियर है क्या बेटा? सो आइदर लिविंग ऑर्गेनिज्म या फिर एंजाइम को यूज करके आप आइदर एक प्रोडक्ट बनाओ या फिर एक प्रोसेस बनाओ, then that is basically called as biotechnology. क्या बोलते हैं उसको बेटा? BIOTECHNOLOGY. बात क्लियर है बेटा? सो बेटा BIOTECHNOLOGY को डिफाइन कैसे करेंगे बेटा? यूज ऑफ लिविंग ऑर्गेनिज्म और enzyme to make product और एंजाइम, टू मेक प्रोडक्ट और एंजाइम, प्रोडक्ट और एंजाइम। बात क्लियर है कि बेटा? प्रोडक्ट और एंजाइम, सॉरी प्रोडक्ट और process, I am apologise. So product और प्रोसेस। बात क्लियर है कि बेटा? यस और नो? कि मतलब BIOTECHNOLOGY में क्या कर सकते हैं बेटा? आइदर आप एक लिविंग ऑर्गेनिज्म को यूज कर सकते हो या फिर एंजाइम को इस्तेमाल कर सकते हो टू मेक अ प्रोडक्ट और अ process, to make a product और अ प्रोसेस। मतलब बेटा फॉर एग्जांपल देखो बेटा, बेटा दही कर्ड बनाने के लिए अपन किसका इस्तेमाल करते हैं बेटा? Lactobacillus. Lactobacillus is a living organism. बात क्लियर है बेटा? सो आपने लिविंग ऑर्गेनिज्म का इस्तेमाल किया to make a product, then that is basically called as biotechnology. बात क्लियर बेटा? तो कहीं पे भी आप लिविंग ऑर्गेनिज्म का इस्तेमाल करो या फिर बेसिकली एंजाइम का इस्तेमाल करो टू मेक अ प्रोडक्ट या फिर process, then that is basically called as biotechnology. बात क्लियर है क्या बेटा? यस और नो? फॉर एग्जांपल वाइन बनाने के लिए या फिर बेसिकली अल्कोहल बनाने के लिए, बात क्लियर बेटा, अपन ईस्ट ऑर्गेनिज्म का इस्तेमाल करते हैं ना बेटा, तो yeast is also living organism. बात क्लियर है क्या बेटा? सो ईस्ट एक लिविंग ऑर्गेनिज्म है, तो लिविंग ऑर्गेनिज्म से अपन एक प्रोडक्ट बना रहे, then that is also called as biotechnology. बात बेटा, बेटा अपन ब्रेड मेकिंग इंडस्ट्रीज, बात बेटा, उसके अंदर भी ईस्ट का इस्तेमाल करते हैं। बात बेटा, सो वहां पे भी बेसिकली लिविंग ऑर्गेनिज्म का इस्तेमाल किया to make a product, then that is basically called as biotechnology. बात बेटा, सो बेटा biotechnology is not a new method, it is not a new method, it is very old method. बात ये है कि बेटा अपन घर में भी तो दही बनाते बेटा, ठीक है, अपन basically I mean very commonly basically alcohol industry पाई जाती है। बात ये है कि बेटा वेरी कॉमनली बेसिकली घर में भी कभी कभी ब्रेड बनाते बाय फर्मेंटेशन। बात ये है कि बेटा yes no, baking industries very common है। बात ये है कि बेटा सो मतलब basically biotechnology is a traditional, traditional मतलब बेसिकली बहुत पुराना से चलते आ रहा है। बात बेटा to modern technology, to मॉडर्न टेक्नोलॉजी। बात क्लियर है क्या बेटा? यस और नो? कि भाई पहले बेसिकली दही वगैरह अपन घर में बनाते, लेकिन अगर लार्ज स्केल बनाना है तो आपको बेसिकली फर्मेंटर वगैरह लगाने पड़ेंगे बेटा। यस और नो? तो फर्मेंटर वगैरह इज मॉडर्न। बात क्लियर है कि बेटा? यस और no? So biotechnology is basically traditional as well as modern method, traditional as well as modern method. बात क्लियर है कि बेटा? यस और नो? कोई दिक्कत इन बातों को समझ गए तो बेटा BIOTECHNOLOGY को अपन ने कैसे डिफाइन किया बेटा? यूज ऑफ लिविंग ऑर्गेनिज्म और एंजाइम टू मेक अ प्रोडक्ट और a process, to make a product और अ प्रोसेस। बात है बेटा। अब प्रोसेस की बात कहां पे आती है, ध्यान सुनो बेटा। बेटा अपन इकोलॉजी जब पढ़ते हैं ना तो उसके अंदर बायो रेमिडिएशन करके पढ़ते हैं। बात है बेटा, बायो मतलब लिविंग, रेमेडी मतलब सॉल्यूशन। बात है बेटा, तो bringing solution to a problem by using biology, then that is called as bio remediation. बराबर है बेटा? यस और नो? कि भाई बेसिकली आपने बायो रेमिडिएशन के अंदर भी बहुत सारे माइक्रो ऑर्गेनिज्म का यूज किया या फिर प्लांट्स का यूज किया। बात क्लियर है बेटा? कि आपने बेसिकली अगर इकोलॉजी में पढ़ा था तो बहुत सारे बेसिकली लैंड्स के अंदर क्या किया, डिफरेंट डिफरेंट प्लांट्स डाले ताकि वो basically different different heavy metal absorb कर सके। बात है बेटा, मतलब आपने बेसिकली सॉइल पॉल्यूशन को अवॉइड करने के लिए प्लांट्स का इस्तेमाल किया ना बेटा। यस और नो? कोई दिक्कत इन बात को समझ गए तो then that is also called as biotechnology. बात क्लियर है बेटा? यस और नो? तो मतलब BIOTECHNOLOGY का एंड हमेशा प्रोडक्ट ही हो ऐसा जरूरी है क्या? नहीं, इट कैन बी प्रोडक्ट और it can be a process, it can be a product और it can be a process. बात क्लियर है क्या बेटा? यस और नो? कोई दिक्कत इन बातों को समझ गए तो बेटा BIOTECHNOLOGY को लास्टली कैसे डिफाइन करेंगे बेटा? यूज ऑफ लिविंग ऑर्गेनिज्म और एंजाइम्स टू मेक अ प्रोडक्ट और a process, to make a product और अ प्रोसेस। बात क्लियर है क्या बेटा? यस और नो? बेटा BIOTECHNOLOGY का वन ब्रांच, एक ब्रांच है जेनेटिक इंजीनियरिंग। एक ब्रांच क्या है बेटा? जेनेटिक इंजीनियरिंग। बात करें बेटा, सो बेटा biotechnology is not genetic engineering. ये बात क्लियर है कि नहीं बेटा? BIOTECHNOLOGY का मतलब है आप कोई भी लिविंग ऑर्गेनिज्म या फिर एंजाइम का इस्तेमाल करो टू मेक अ प्रोडक्ट या फिर process, then that is called biotechnology. उस BIOTECHNOLOGY में एक पार्ट क्या होता है बेटा? जेनेटिक इंजीनियरिंग। क्या होता है बेटा? जेनेटिक इंजीनियरिंग। बात करें बेटा, सो BIOTECHNOLOGY में there is one branch called as genetic engineering, genetic engineering, engineering. बात क्लियर है क्या बेटा? यस और no? So genetic engineering is one of the branch of biotechnology, is one of the branch of biotechnology. बात क्लियर है क्या बेटा? यस और नो? अब जेनेटिक इंजीनियरिंग का मतलब क्या होता है बेटा? ध्यान सुनो बेटा, जेनेटिक मतलब जीन्स, इंजीनियरिंग मतलब कुछ भी चेंजेस करना। मतलब बेटा वापिस से, जेनेटिक मतलब जीन्स, इंजीनियरिंग मतलब कुछ भी चेंजेस करना। बात क्लियर है क्या बेटा? यस और नो? तो बेटा जेनेटिक इंजीनियरिंग में अपन तीन चीज कर सकते हैं। First, to modify a gene, to modify a gene, to modify a gene. बात क्लियर है क्या बेटा? यस और no? Then basically second, to repair a gene, to repair a gene. बात क्लियर है क्या बेटा? रिपेयर अ जीन। क्लियर है क्या बेटा? यस और नो? कोई दिक्कत नहीं बात को समझ। तो जेनेटिक इंजीनियरिंग में तीन चीज हो सकती है। पहला, टू मॉडिफाई अ जीन, कि मतलब अभी एक जीन है उसके अंदर अपन कुछ चेंजेस कर रहे हैं। बात क्लियर है क्या बेटा? यस और no? So that is called modifying. बात है बेटा। Then basically to repair a gene. बात है बेटा, बेटा फॉर एग्जांपल बेटा एक डायबिटिक पर्सन।
क्या नहीं बना पाता? इंसुलिन। क्यों नहीं बना पाता होगा? क्योंकि उसका इंसुलिन वाला जीन एक्टिव हो गई है, इनएक्टिव, इनएक्टिव। बात बेटा, सो देखिए बेटा, कोई भी ऑर्गेनिज्म कोई भी चीज बना रहा है क्योंकि उसके पास वो जीन है। फॉर एग्जाम्पल ह्यूमन इंसुलिन बनाता है, इकोलाई इंसुलिन बनाता है क्या? नहीं। तो ह्यूमन इंसुलिन क्यों बनाता है? क्योंकि उसके पास इंसुलिन का जीन है। इकोलाई इंसुलिन क्यों नहीं बना पाता? क्योंकि उसके पास इंसुलिन का जीन नहीं है। बात क्लियर है क्या बेटा? ये सुनो, आप प्रोटीएज क्यों बना रहे हो? क्योंकि आपके पास प्रोटीएज का जीन है। वो क्यों नहीं बना रहा? क्योंकि उसके पास प्रोटीएज का जीन नहीं है। बात क्लियर है क्या बेटा? ये सुनो, तो कोई भी ऑर्गेनिज्म कोई भी प्रोडक्ट कब बनाता है? जब उसके पास क्या होता है? उसका जीन होता है। क्या होता है? उसका जीन होता है। बात क्लियर है क्या बेटा? यस नो, कोई दिक्कत इन बातों को समझ के। तो बेटा genetic engineering is one of the branch of biotechnology, it is the one of the branch of biotechnology. बात बेटा, जेनेटिक इंजीनियरिंग में आप तीन चीज कर सकते हो। पहला टू मॉडिफाई अ जीन, पहला टू मॉडिफाई अ जीन, दूसरा टू रिपेयर अ जीन, दूसरा टू रिपेयर अ जीन, तीसरा to insert a new gene, to insert a new gene, insert a new gene. बात क्लियर है कि बेटा? एक नया जीन इंट्रोड्यूस कर सकते हो। बात क्लियर है कि बेटा? यस और no? Then that is basically called as genetic engineering. बात क्लियर बेटा? तो जेनेटिक इंजीनियरिंग में हर बार कोई नया जीन ही डालना क्या ऐसा जरूरी है क्या? नहीं। Either you can modify a gene or you can repair a gene or you can insert a gene or you can insert a new gene. बात है बेटा। सो ये तीनों चीजों को अपन क्या बोलते हैं बेटा? जेनेटिक इंजीनियरिंग। क्या बोलते हैं उसको बेटा? जेनेटिक इंजीनियरिंग। बात क्लियर है क्या बेटा? यस और नो? तो जेनेटिक इंजीनियरिंग क्या वो BIOTECHNOLOGY होता है क्या? नहीं। BIOTECHNOLOGY का एक ब्रांच क्या है बेटा? जेनेटिक इंजीनियरिंग। क्या है बेटा? जेनेटिक इंजीनियरिंग। बात क्लियर है बेटा? बेटा BIOTECHNOLOGY, BIOTECHNOLOGY को अपन ने कैसे डिफाइन किया बेटा? यूज ऑफ लिविंग ऑर्गेनिज्म और enzyme to make a product और अ process, to make a product और अ प्रोसेस। बात क्लियर है बेटा? यस और नो? BIOTECHNOLOGY का एक ब्रांच कौन है बेटा? Genetic engineering. जेनेटिक इंजीनियरिंग में क्या क्या कर सकते हो? To modify a gene, second to repair a gene, third to introduce a new gene, to introduce a new gene. बात क्लियर है बेटा? यस और नो? ध्यान सुनो बेटा। बेटा अगर मान लो एक डीएनए है, ये मान लो डीएनए और इसके ऊपर ये जीन है, आपने अगर इस जीन को मॉडिफाई किया, वापस से आपने इस जीन को क्या किया बेटा? मॉडिफाई। बेटा मॉडिफाई किया मतलब उसके अंदर कुछ चेंजेस तो करोगे ना बेटा, यस और नो? तो जब जब आप एक जीन को मॉडिफाई करोगे उस डीएनए का कॉम्बिनेशन सेम रहेगा या चेंज हो जाएगा? चेंज हो जाएगा। बात क्लियर है क्या बेटा? यस और नो? वापिस से जब जब आप एक जीन के अंदर कुछ तो मॉडिफिकेशन, कुछ तो मॉडिफिकेशन का मतलब क्या है? मान लो यहां पे एटीसीजी है तो यहां पे क्या होगा बेटा? टीएजीसी। मॉडिफिकेशन करना मतलब मैंने टी की जगह पे ए डाल दिया या फिर कुछ चेंज कर दिया। बात क्लियर है क्या बेटा? यस और नो? तो यहां पे ए की जगह पे क्या डालना पड़ेगा? टी डालना पड़ेगा। तो जब जब मैं मॉडिफिकेशन करूंगा उस डीएनए का कॉम्बिनेशन सेम रहेगा या चेंज हो जाएगा? चेंज हो जाएगा। क्या हो जाएगा बेटा? चेंज हो जाएगा। बात क्लियर है क्या बेटा? यस और नो? तो जब जब मैं मॉडिफिकेशन करूंगा उस डीएनए का कॉम्बिनेशन सेम रहेगा या चेंज हो जाएगा? चेंज हो जाएगा। बात क्लियर है क्या बेटा? यस और नो? नाउ जब जब मान लो मैं एक जीन को रिपेयर करूंगा, जब जब मैं मान लो एक जीन को रिपेयर करूंगा, बेटा रिपेयर भी किया तो मान लो A T C G repair करना मतलब यहां पे भी कुछ चेंजेस ही करना पड़ेगा ना बेटा, यस और नो। आप ठीक कर रहे हो, इसका मतलब क्या कर रहे हो, उस जीन के अंदर थोड़े बहुत चेंजेस ही कर रहे हो बेटा। तो अगर मान लो आप रिपेयर भी कर रहे हो तो डीएनए का कॉम्बिनेशन सेम रहेगा या चेंज हो जाएगा? चेंज हो जाएगा। बात क्लियर है कि बेटा, यस और नो। तो अगर मैं एक जीन को मॉडिफाई भी करता हूं तो डीएनए का कॉम्बिनेशन क्या हो जाएगा बेटा? चेंज। अगर मैं एक जीन को रिपेयर भी करता हूं तो डीएनए का कॉम्बिनेशन क्या हो जाएगा बेटा? चेंज। अगर मान लो मैं एक नया जीन इंट्रोड्यूस करता हूं, मान लो ये डीएनए है, मैंने एक एक्स्ट्रा जीन इसके अंदर इंट्रोड्यूस किया, मतलब मेरे को इसको कट करना पड़ेगा, कट करके इसके अंदर एक नया जीन डाला, एक नया जीन भी डाला तो पूरे डीएनए का कॉम्बिनेशन सेम रहा या चेंज हो गया? चेंज हो गया। बात क्लियर है कि बेटा, यस और नो। मतलब चाहे मैं जीन को मॉडिफाई करूं, चाहे मैं जीन को रिपेयर करूं, चाहे मैं एक नया जीन इंसर्ट करूं, ओरिजिनल डीएनए का कॉम्बिनेशन सेम रहेगा या चेंज हो जाएगा? चेंज हो जाएगा। बात क्लियर है कि बेटा, यस और नो। तो जब जब मान लो मैं जीन को मॉडिफाई भी किया तो ओरिजिनल डीएनए का कॉम्बिनेशन क्या हो जाएगा बेटा? चेंज। अगर मैंने जीन को रिपेयर भी किया तो ओरिजिनल डीएनए का कॉम्बिनेशन क्या हो जाएगा बेटा? चेंज। अगर मैंने एक नया जीन इंसर्ट भी किया तो ओरिजिनल डीएनए का कॉम्बिनेशन क्या हो जाएगा बेटा? चेंज। बात क्लियर है कि बेटा, यस और नो। मतलब जब जब आप जेनेटिक इंजीनियरिंग करते हो ओरिजिनल डीएनए का कॉम्बिनेशन सेम रहता है या चेंज हो जाता है? चेंज हो जाता है। बात क्लियर है कि बेटा, यस और नो। तो जब जब मैं जेनेटिक इंजीनियरिंग करूंगा ओरिजिनल डीएनए का कॉम्बिनेशन चेंज हो जाएगा। That's why genetic engineering is also called as recombinant DNA technology. क्या बोलते हैं उसको बेटा? रिकॉम्बिनेंट डीएनए टेक्नोलॉजी। क्या बोलते हैं उसको बेटा? Recombinant DNA technology, recombinant DNA technology. बात क्लियर है क्या बेटा, यस और नो। और it is basically called as rDNA technology. क्या बोलते हैं उसको बेटा? आरडीएनए टेक्नोलॉजी। क्या बोलते हैं उसको बेटा? आरडीएनए टेक्नोलॉजी। बात बेटा, सो आरडीएनए का मतलब है रिकॉम्बिनेंट डीएनए टेक्नोलॉजी। क्या है बेटा? रिकॉम्बिनेंट डीएनए टेक्नोलॉजी। बात क्लियर है क्या बेटा, यस और नो। कोई दिक्कत इन बातों को समझ के तो ध्यान सुनो बेटा, जेनेटिक इंजीनियरिंग को ही कहा जाता है रिकॉम्बिनेंट डीएनए टेक्नोलॉजी। क्या कहा जाता है बेटा? रिकॉम्बिनेंट डीएनए टेक्नोलॉजी। क्यों कहा जाता है? क्योंकि अगर मैंने जीन को मॉडिफाई भी किया या फिर रिपेयर भी किया या फिर कोई नया जीन इंसर्ट भी किया तो ओरिजिनल डीएनए का कॉम्बिनेशन सेम रहने वाला है या चेंज हो जाने वाला है? चेंज हो जाने वाला है। बात क्लियर बेटा? मतलब मैं जब जब जेनेटिक इंजीनियरिंग करूंगा ओरिजिनल डीएनए का कॉम्बिनेशन क्या हो जाएगा बेटा? चेंज। क्या हो जाएगा बेटा? Change. That's why genetic engineering is also called as recombinant DNA technology. क्या बोलते हैं उसको बेटा? रिकॉम्बिनेंट डीएनए टेक्नोलॉजी। क्या बोलते हैं उसको बेटा? रिकॉम्बिनेंट डीएनए टेक्नोलॉजी और it is called as rDNA technology. क्या बोलते हैं उसको बेटा? आरडीएनए टेक्नोलॉजी। बात क्लियर है कि बेटा, यस और नो। तो किसी किसी किताब में स्मॉल आर भी इस्तेमाल किया जाता है, किसी किसी किताब में कैपिटल आर भी इस्तेमाल किया जाता है, कोई दिक्कत नहीं। बात क्लियर बेटा? सो आर का मतलब है रिकॉम्बिनेंट डीएनए। क्या है बेटा? रिकॉम्बिनेंट डीएनए। बात क्लियर होगी बेटा, यस और नो। तो ध्यान सुनो बेटा, बेटा BIOTECHNOLOGY एंड जेनेटिक इंजीनियरिंग एक ही बात है या अलग अलग बातें हैं? अलग अलग बातें हैं। बात क्लियर है क्या बेटा? सो BIOTECHNOLOGY, BIOTECHNOLOGY को आपने कैसे डिफाइन किया बेटा? Use of living और I apologize, use of living organism or enzyme, use of living organism or enzyme to make a product or a process, to make a product or a process. बात क्लियर है कि बेटा? फॉर एग्जांपल घर में घर में दही बनाते तो घर में अगर अपन दही बनाते तो उसके लिए लैक्टोबैसिलस का इस्तेमाल करते, मतलब आपने लिविंग ऑर्गेनिज्म का इस्तेमाल किया, then that is called as biotechnology. बात बेटा वाइन मेकिंग, वाइन मेकिंग में भी किसका इस्तेमाल करते हैं? Yeast, then that is called as biotechnology. Bread making, उसमें भी किसका इस्तेमाल करते हैं? Yeast, then also that is called as basically biotechnology. बात है बेटा। देन बेसिकली आपने पढ़ा है बेटा, ठीक है, sewage treatment plant, sewage treatment plant में बेसिकली फ्लॉक्स का इस्तेमाल किया जाता है। बात है बेटा, लिविंग ऑर्गेनिज्म है, मतलब वो प्रोसेस है, वो क्या है बेटा? प्रोसेस है। बात क्लियर है क्या बेटा? यस और no? So use of living organism और enzyme to make a product और a process is called as biotechnology. बात है बेटा। बेटा BIOTECHNOLOGY का एक ब्रांच कौन है बेटा? जेनेटिक इंजीनियरिंग। कौन है बेटा? जेनेटिक इंजीनियरिंग। बात क्लियर है बेटा। जेनेटिक इंजीनियरिंग में अपन तीन चीज कर सकते हैं। पहला टू मॉडिफाई अ जीन, दूसरा टू रिपेयर अ जीन, तीसरा to insert a new gene, to insert a new gene. मैंने जीन को मॉडिफाई किया या फिर रिपेयर किया या फिर एक नया जीन इंसर्ट किया, जो ओरिजिनल डीएनए है वो अब सेम रहेगा या चेंज हो जाएगा? चेंज हो जाएगा। बात है बेटा, मतलब मैं जब जब जेनेटिक इंजीनियरिंग करूंगा ओरिजिनल डीएनए का कॉम्बिनेशन चेंज हो जाता है। That's why genetic engineering is also called as recombinant DNA technology. क्या बोलते हैं उसको बेटा? रिकॉम्बिनेंट डीएनए टेक्नोलॉजी। क्या बोलते हैं उसको बेटा? रिकॉम्बिनेंट डीएनए टेक्नोलॉजी। बात क्लियर है क्या बेटा? So genetic engineering is called as recombinant DNA technology. Genetic engineering को ही क्या कहा जाता है बेटा? रिकॉम्बिनेंट डीएनए टेक्नोलॉजी। बात क्लियर है क्या बेटा? यस और नो? कोई दिक्कत नहीं, बात को समझ, सारी बात क्लियर है। अरे हाँ के ना, अब यहां ध्यान बेटा, बिल्कुल ध्यान सुनो। तो बेटा BIOTECHNOLOGY को रिकॉम्बिनेंट डीएनए टेक्नोलॉजी बोलती है या जेनेटिक इंजीनियरिंग को? जेनेटिक इंजीनियरिंग को। बात क्लियर है बेटा? जेनेटिक इंजीनियरिंग में कितनी चीजें कर सकते हो? तीन। पहला टू मॉडिफाई जीन, बोलते रहो मेरे साथ, पहला टू मॉडिफाई जीन, दूसरा टू रिपेयर अ जीन और तीसरा to insert a new gene. बात बेटा, कुछ भी किया तो ओरिजिनल डीएनए का कॉम्बिनेशन क्या हो जाने वाला है? Change. That's why genetic engineering is called as recombinant DNA technology. Genetic engineering is called as recombinant DNA technology. बात क्लियर है क्या बेटा? यस नो? अब यहां ध्यान सुनो बेटा, बेटा इस पूरे चैप्टर को ना मैं एक एग्जांपल से कंप्लीट कर लूंगा, लेकिन यहां ध्यान देना बेटा। मुझे बताओ, डायबिटिक पर्सन क्या नहीं बना सकता? इंसुलिन। एक नॉन डायबिटिक पर्सन क्या बना सकता है? इंसुलिन। बात बेटा वापस से, एक डायबिटिक पर्सन क्या नहीं बना सकता है? इंसुलिन। मतलब उसको हर दिन इंसुलिन देना पड़ेगा। तो उसको हर दिन क्या देना पड़ेगा? इंसुलिन देना पड़ेगा। एक डायबिटिक पर्सन को अगर जिंदा रखना है तो अपने को हर दिन क्या देना पड़ता है बेटा? इंसुलिन। बात क्लियर है कि बेटा? ये सुनो, अब ये इंसुलिन लाएंगे कहां से? हाँ चलो आप बोलोगे कि फार्मेसी की दुकान से लाएंगे। वो फार्मेसी वाला कैसे बनाता है, ठीक है, या फिर बेसिकली वो आया कहां से इंसुलिन? किसी भी एनिमल्स को मारना पड़ेगा और उसके पेंक्रियास से इंसुलिन निकालना पड़ेगा वापस से, क्योंकि आपको इंसुलिन चाहिए। क्योंकि वर्ल्ड में एक डायबिटिक पर्सन या बहुत सारे, बहुत सारे, अगर बहुत सारे डायबिटिक पर्सन है तो बहुत सारे डायबिटिक पर्सन को हर दिन इंसुलिन की जरूरत पड़ती है, और हर दिन अगर इंसुलिन सप्लाई करना है तो इंसुलिन आप निकालोगे कहां से?
एनिमल्स के पेंक्रियास से, मान लो हॉर्स के पेंक्रियास से या डॉग के पेंक्रियास से या काउ के पेंक्रियास से। और पेंक्रियास से अगर उनके इंसुलिन निकालना है तो उनको मारना पड़ेगा। मतलब अपन एनिमल्स को मारते हैं, फिर उनके पेंक्रियास से इंसुलिन निकालते हैं और उस इंसुलिन को डायबिटिक पर्सन को ट्रीट करने में हेल्प करते हैं। बात क्लियर बेटा? लेकिन अपने पर्पस के लिए इस तरीके से लिविंग ऑर्गेनिज्म को किल करना क्या ये सही बात है क्या? नहीं, मतलब it is unethical, it is unethical. बात क्लियर है क्या बेटा? ये सुनो, तो अपने को कुछ अल्टरनेटिव सोचना चाहिए। बात क्लियर है क्या बेटा? सो अब अपन उस अल्टरनेटिव की तरफ आते हैं। ध्यान सुना बेटा, ह्यूमन इंसुलिन क्यों बना सकता है? क्योंकि उसके पास इंसुलिन का जीन है। इकोलाई इंसुलिन क्यों नहीं बना सकता? क्योंकि उसके पास इंसुलिन का जीन नहीं है। वापिस से, ह्यूमन इंसुलिन क्यों बना सकता है? क्योंकि उसके पास इंसुलिन का जीन है। इकोलाई इंसुलिन क्यों नहीं बना पाता? क्योंकि उसके पास इंसुलिन का जीन नहीं है। अगर मैं ह्यूमन में से इंसुलिन का जीन इकोलाई में डाल दूं तो इकोलाई भी क्या बनाने लगेगा? इंसुलिन। इकोलाई भी क्या बनाने लगेगा? इंसुलिन। बात क्लियर है बेटा? तो आज मैंने ऐसा सपना देखा कि ह्यूमन में से अपन इंसुलिन का जीन निकाल के इकोलाई में डालेंगे। बात क्लियर है बेटा? क्योंकि इकोलाई का डिवीजन टाइम 20 मिनट्स होता है। अगर मैंने एक इकोलाई में भी डाल दिया तो मल्टीप्लाई करके दो बनेगा, दो से चार बनेगा, चार से आठ बनेगा, और जितने इकोलाई बढ़ेंगे उतना इंसुलिन का प्रोडक्शन भी क्या होगा बेटा? बढ़ेगा। तो क्या इससे मुझे कोई बेसिकली हायर एनिमल्स को मारने की जरूरत पड़ेगी क्या? नहीं। बात क्लियर है कि बेटा? तो आज अपन ने एक सपना देखा कि ह्यूमन में से इंसुलिन का जीन निकाल के किसके अंदर डालने वाले बेटा? इकोलाई। किसके अंदर डालने वाले बेटा? इकोलाई। बात क्लियर है कि बेटा? ये सुनो, तो आज अपन ने सपना देखा कि ह्यूमन में से कौन सा जीन निकालना है बेटा? इंसुलिन जीन। क्या निकालना है बेटा? इंसुलिन जीन। बात क्लियर है कि बेटा? और ये इंसुलिन का जीन अपन किसके अंदर डालना चाहते हैं बेटा? इकोलाई। किसके अंदर डालना चाहते हैं बेटा? इकोलाई। बात क्लियर है कि बेटा? ये सुनो, कोई दिक्कत इन बातों को समझने के लिए। तो मतलब हम एक जीन इंसर्ट करने वाले हैं, मतलब अपन जेनेटिक इंजीनियरिंग करने वाले हैं। क्या करने वाले हैं बेटा? जेनेटिक इंजीनियरिंग। क्या करने वाले बेटा? जेनेटिक इंजीनियरिंग। बात क्लियर है कि बेटा? ये सुनो, कोई दिक्कत इन बातों को समझ तो ध्यान सुनना बेटा। बेटा मान लो, तो मतलब आज अपन ने क्या सोचा है, ह्यूमन में से इंसुलिन का जीन निकाल के किसके अंदर डालने का है बेटा? इकोलाई। किसके अंदर डालने का बेटा? इकोलाई। बात क्लियर है कि बेटा? ये सुनो, कैसे डालेंगे, ध्यान सुनो बेटा। बेटा ये मान लो इकोलाई है, ये क्या है बेटा? इकोलाई। प्लीज बिल्कुल ध्यान सुनना जो मैं लॉजिक समझाने जा रहा हूं। इकोलाई, इकोलाई एक बैक्टीरिया है, इसका मेन डीएनए होगा और इसका ये एक्स्ट्रा डीएनए होगा जिसको अपन बोलेंगे प्लाज्मिड। क्या बोलेंगे इसको बेटा? प्लाज्मिड। बात क्लियर है कि बेटा? ये सुनो, and this is the main DNA. बात क्लियर बेटा? मान लो मैंने ह्यूमन में से इंसुलिन का जीन निकाल लिया, मैंने ह्यूमन में से इंसुलिन का जीन निकाल लिया, कैसे निकाला वो बाद में देखेंगे। चलो अब मेरे पास ये इंसुलिन का जीन है, अब ये मेरे पास इंसुलिन का जीन है। अब मुझे ये इंसुलिन का जीन इकोलाई के अंदर डालना है। किसके अंदर डालना है बेटा? इकोलाई के अंदर। बात है बेटा, क्योंकि आज अपन ने क्या सोचा है, ह्यूमन में से इंसुलिन का जीन किसके अंदर डालने वाले बेटा? इकोलाई। किसके अंदर डालने वाले बेटा? इकोलाई। बात है बेटा। सो अब इस इंसुलिन के जीन को हम इकोलाई के अंदर डालना चाहते हैं, कैसे डालेंगे? प्लीज ध्यान सुनना।
मैं इस इंसुलिन के जीन को इसके अंदर डालना चाहता हूं, तो क्या अपन इस जीन को इसके अंदर थ्रो कर सकते हैं? बिल्कुल कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं। चलो मैंने इसके अंदर थ्रो किया, थ्रो किया, थ्रो किया और इंसुलिन का जीन इकोलाई के अंदर आ गया। लेकिन क्या ये जीन मेन डीएनए का पार्ट बना क्या? नहीं। क्या ये जीन प्लाज्मिड का पार्ट बना क्या? नहीं। तो इन दैट केस क्या ये जीन रेप्लिकेट करेगा क्या? नहीं। क्या ये जीन ट्रांसक्राइब करेगा क्या? नहीं। क्या ये जीन ट्रांसलेट करेगा क्या? नहीं। क्या ये जीन इंसुलिन बनाएगा क्या? नहीं। तो ये करने का कुछ फायदा हुआ क्या? नहीं। तो आज मैंने ये बात समझ ली कि मुझे जीन को डायरेक्टली थ्रो नहीं करना चाहिए, मुझे जीन को डायरेक्टली थ्रो नहीं करना चाहिए। बात क्लियर है कि बेटा? ये सुनो तो ध्यान सुनो बेटा, जीन को डायरेक्टली थ्रो क्यों नहीं करना चाहिए? बिकॉज अगर मैंने उसको डायरेक्टली थ्रो किया, it can not be a part of any DNA, वो किसी भी डीएनए का पार्ट नहीं होगा। और वो डीएनए का ही पार्ट नहीं बनेगा तो क्या वो रेप्लिकेशन, ट्रांसक्रिप्शन, ट्रांसलेशन कर पाएगा क्या? नहीं। और अगर वो ट्रांसलेशन नहीं कर पाएगा तो क्या इंसुलिन बना पाएगा क्या? नहीं। तो मुझे इतना समझ में आया कि मुझे जीन को डायरेक्टली थ्रो नहीं करना चाहिए। लिखो note one, gene can not be directly thrown into the bacteria because the gene will not become part of any DNA. And if it do not become part of any DNA, it cannot undergo replication, transcription and translation. Thus, insulin cannot be formed. बात क्लियर है कि बेटा? सो, क्योंकि अपना पर्पस क्या है कि ह्यूमन में से इंसुलिन का जीन किसके अंदर डालना है? इकोलाई, ताकि इकोलाई क्या बनाए बेटा? इंसुलिन। क्या बनाए बेटा? इंसुलिन। बात क्लियर है कि बेटा? ये सुनो, कोई दिक्कत इन बातों को समझ, ध्यान सुनो बेटा। तो आज मैंने सोचा है कि इंसुलिन का जीन मैं इकोलाई में डाल के रहूंगा। तो पहली बात मैंने ट्राई किया मैं डायरेक्टली थ्रो करूं, लेकिन ऐसा करने से प्रॉब्लम क्या हो रहा है? क्या उसका रेप्लिकेशन हो पाएगा क्या? नहीं। क्या उसका ट्रांसक्रिप्शन हो पाएगा क्या? नहीं। क्या उसका ट्रांसलेशन हो पाएगा क्या? नहीं। बात क्लियर है क्या बेटा? यस सुनो, कोई दिक्कत इन बातों को समझ गए, सारी बात क्लियर है, तो ध्यान सुनो। मतलब पहली बात मैंने ये सीखी कि जीन को डायरेक्टली थ्रो नहीं कर सकते। बात क्लियर है कि बेटा? Otherwise it will be waste, it will be waste. बात है बेटा। चलो तो अब अपन को इस जीन का किसी ना किसी डीएनए का पार्ट बनाना पड़ेगा। किसका पार्ट बनाएंगे? प्लाज्मिडियम मेन डीएनए का। आप सोचो यार, किसमें का पार्ट बनाएंगे? प्लाज्मिडियम मेन डीएनए का। कुछ लोग बोल रहे हैं प्लाज्मिड, कुछ लोग बोल रहे हैं मेन डीएनए। मैं तो होता तो मैं मेन डीएनए का पार्ट बनाता था, ठीक है, क्योंकि एक्स्ट्रा के बारे में क्यों सोचूं, मेन के बारे में सोचूं। बात क्लियर है कि बेटा? ये सुनो, तो मैं तो सोचता मेन डीएनए का पार्ट बने, मेन डीएनए का पार्ट बने। बात क्लियर बेटा? तो अब मैं चाहता हूं इंसुलिन का जीन मेन डीएनए में चला जाए, मैं चाहता हूं इंसुलिन का जीन इकोलाई के मेन डीएनए में चला जाए। बात बेटा, क्या करना पड़ेगा? अगर मुझे वो जीन इसके अंदर डालना है तो पहले इस डीएनए को क्या करना पड़ेगा? आइसोलेट। क्या करना पड़ेगा बेटा? आइसोलेट। अरे हाँ क्या ना, अरे ऑटोमेटिकली कैसे चला जाएगा? पहले मुझे इस डीएनए को निकालना पड़ेगा, इस डीएनए को काटना पड़ेगा, उसके अंदर इंसुलिन का जीन डालना पड़ेगा, फिर ज्वाइन करना पड़ेगा और फिर वापस से इसको डालना पड़ेगा। यस और नो? कोई दिक्कत इन बातों को समझ, सारी बात क्लियर है। वापस से तो मैं चाहता हूं कि इंसुलिन का जीन मेन डीएनए का पार्ट बने, मैं चाहता हूं इंसुलिन का जीन मेन डीएनए का पार्ट बने। बात क्लियर है कि बेटा? यस और नो?
तो इसलिए बेसिकली मैंने सबसे पहले क्या किया, आइसोलेट मेन डीएनए। क्या किया बेटा? आइसोलेट मेन डीएनए। बात क्लियर है बेटा? Isolate main DNA, main DNA, ठीक है। तो मेन डीएनए को आइसोलेट किया। चलो आपने इससे आइसोलेट कर लिया, अब इस जीन को इसके अंदर इंसर्ट करना है, तो पहले इसको क्या करना पड़ेगा? कट। अरे एकदम नेचुरली सोचो, इस जीन को मुझे इसके अंदर इंसर्ट करना है तो पहले इसको क्या करना पड़ेगा? कट। बात क्लियर है क्या बेटा? यस और नो? तो cut main DNA, cut main DNA, बात क्लियर है क्या बेटा? मेन डीएनए। चलो मैंने मेन डीएनए को कट कर लिया, ऐसा कट कर लिया। अब उसके अंदर इस जीन को इंसर्ट कर सकते हैं ना बेटा, ठीक है। So third, insert gene, insert gene, बात क्लियर है क्या बेटा? चलो अपन ने इस जीन को यहां पे इंसर्ट कर लिया, फिर इसको पेस्ट भी करना पड़ेगा ना बेटा, यस और no? So fourth basically paste, बात क्लियर है क्या बेटा? यस और नो? तो पेस्ट किया तो ये मेन डीएनए उसके अंदर ये इंसुलिन का जीन चला गया, मेन डीएनए उसके अंदर ये इंसुलिन का जीन चला गया, बात क्लियर बेटा। अब इस डीएनए को वापस से किसमें डालना पड़ेगा? इकोलाई। अरे इससे अगर आपने मेन डीएनए निकाल लिया तो अब ई कोलाई जिंदा रहा या मर गया? मर गया। बात क्लियर है क्या बेटा? अब मर जाने के बाद आपने इस डीएनए के अंदर इंसर्ट किया, कुछ भी किया, लेकिन क्या इस डीएनए को वापस से इसके अंदर डाल पाओगे क्या? नहीं, because now it is living या डेड, डेड हो गया। बात क्लियर है बेटा? मतलब मैं दूसरी बात यह सीखा कि मेन डीएनए के अंदर इंसर्ट नहीं कर सकते। बात क्लियर है बेटा? कारण main DNA contain essential genes, main DNA contain essential genes. बात क्लियर है क्या बेटा? यस नो? तो पहली बात मैंने ये सीखी थी कि मैं जीन को डायरेक्टली थ्रो नहीं कर सकता, क्योंकि अगर मैं थ्रो किया तो वो जीन किसी भी डीएनए का पार्ट नहीं बनेगा और उसका रेप्लिकेशन नहीं होगा, ट्रांसक्रिप्शन नहीं होगा, ट्रांसलेशन नहीं होगा, इसलिए इंसुलिन नहीं बनेगा। दूसरी बात मैंने ये सीखी कि मैं अपनी जीन को मेन डीएनए का पार्ट नहीं बना सकता, कारण डीएनए मेन डीएनए का पार्ट बनाने के लिए मेन डीएनए को आइसोलेट करना पड़ेगा। और जैसे ही मैंने इसको आइसोलेट किया, अभी कोलाई जिंदा है या मर गया? मर गया। अगर वो मर गया तो बेसिकली क्या वो अपने किसी भी काम आएगा क्या? नहीं। बात क्लियर बेटा? फिर मैंने इस डीएनए में इंसुलिन का जीन डाला, पेस्ट भी किया, लेकिन क्या मैं उसको वापस से इकोलाई में डाल पाऊंगा क्या? नहीं। बात क्लियर है बेटा? ये सुनो। तो second learning note two, gene cannot be made a part of main DNA because if we isolate the main DNA, if we isolate the main DNA, the host, I mean the re-, original organism will die. The original organism will die. The original organism will die. बात क्लियर है क्या बेटा? ये सुनो। तो मतलब आज मैं दो बातें सीखा, मैं अपने जीन को डायरेक्टली थ्रो नहीं कर सकता और दूसरा मैं अपने जीन को मेन डीएनए का पार्ट भी नहीं बना सकता। बात क्लियर है क्या बेटा? ये सुनो। तो दस बेसिकली मैं दो बातें समझ गया कि अगर मुझे कोई जीन इंसर्ट करना है तो मैं उसको थ्रो भी नहीं कर सकता और दूसरा उसको मेन डीएनए का पार्ट भी नहीं बना सकता। बात क्लियर है क्या बेटा? तो मैं थ्रो भी नहीं कर सकता, मेन डीएनए का पार्ट भी नहीं बना सकता, लेकिन मुझे इसे किसी ना किसी डीएनए का पार्ट तो बनाना है।
तो मेरे पास ऑप्शन क्या है? प्लाज्मिड। क्या ऑप्शन है बेटा? प्लाज्मिड। बात क्लियर है क्या बेटा? यस नो? क्योंकि प्लाज्मिड इज क्रोमोसोमल या एक्स्ट्रा क्रोमोसोमल, एक्स्ट्रा क्रोमोसोमल है। एक्स्ट्रा क्रोमोसोमल है मतलब इट कंटेन एसेंशियल जीन्स या एडिशनल जीन्स, एडिशनल जीन्स होंगे। बात बेटा, मतलब एडिशनल जीन्स होंगे तो अगर मैंने इसको निकाला भी तो क्या इकोलाई को कोई फर्क पड़ेगा क्या? नहीं। कोई फर्क पड़ेगा क्या? नहीं। बात क्लियर है क्या बेटा? यस नो? सारी बातें क्लियर है तो ध्यान सुन बेटा। जेनेटिक इंजीनियरिंग, मैं चाहता हूं ह्यूमन में से इंसुलिन का जीन इकोलाई में डालें। क्या अपन जीन को डायरेक्टली थ्रो कर सकते हैं क्या? नहीं। ऐसा अगर मैंने किया, क्या वो जीन किसी भी डीएनए का पार्ट बनेगा क्या? नहीं। नोट टू, क्या मैं जीन को मेन डीएनए में इंसर्ट कर सकता हूं क्या? नहीं, क्योंकि ऐसा मैंने अगर किया मेन डीएनए निकालना पड़ेगा, मेन डीएनए निकाला तो इकोलाई अब जिंदा या मर गया? मर गया। बात क्लियर है क्या बेटा? यस नो? तो मैं जीन को डायरेक्टली थ्रो नहीं कर सकता। दूसरा, मैं जीन को मेन डीएनए का पार्ट नहीं बना सकता, तो मेरे पास एक ही ऑप्शन है कि मैं जीन को किसमें इंसर्ट कर सकता हूं? प्लाज्मिड। किसमें इंसर्ट कर सकता हूं? प्लाज्मिड। किसमें इंसर्ट कर सकता हूं? प्लाज्मिड। बात क्लियर है क्या बेटा? बिकॉज प्लाज्मिड इज क्रोमोसोमल या एक्स्ट्रा क्रोमोसोमल? एक्स्ट्रा क्रोमोसोमल। प्लाज्मिड क्या है बेटा? एक्स्ट्रा क्रोमोसोमल, मतलब इट कंटेन एसेंशियल जीन्स या एडिशनल जीन्स? एडिशनल जीन्स। उसके अंदर क्या होंगे बेटा? सारे एडिशनल जीन्स होंगे। बात क्लियर है क्या बेटा? ये सुनो, लिखो note three, plasmid is extra chromosomal DNA, thus it contain additional genes, thus its removal do not have impact on E. coli, do not have impact on E. coli. बात क्लियर है क्या बेटा? ये सुनो, तो अब चलो ध्यान सुनो बेटा। अब मैं चाहता हूं मेरा जीन प्लाज्मिड का पार्ट बने। किसका पार्ट बने बेटा? प्लाज्मिड का। बात क्लियर है क्या बेटा? ये सुनो, तो ध्यान सुने बेटा। सो अब मैं चाहता हूं मेरा जीन किसका पार्ट बनना चाहिए बेटा? प्लाज्मिड का। बात क्लियर है क्या बेटा? ये सुनो, तो मुझे इस प्लाज्मिड को क्या करना पड़ेगा? आइसोलेट करना पड़ेगा। ये सुनो, अरे बेटा एकदम नेचुरली सोचोगे तो एकदम एकदम फ्लेक्सिबली प्रोसेस समझ में आएगा। पहले इसको क्या करना पड़ेगा? आइसोलेट। बात क्लियर है क्या बेटा? ये सुनो, तो चलो पहले प्लाज्मिड को क्या करना पड़ेगा? आइसोलेट। तो आइसोलेट प्लाज्मिड, आइसोलेट प्लाज्मिड। बात क्लियर है क्या बेटा? ये सुनो, अगर मैंने प्लाज्मिड को आइसोलेट किया भी, क्या इकोलाई मरेगा क्या? नहीं, बिकॉज प्लाज्मिड इज क्रोमोसोमल या एक्स्ट्रा क्रोमोसोमल? एक्स्ट्रा क्रोमोसोमल। प्लाज्मिड कैसा है बेटा? एक्स्ट्रा क्रोमोसोमल। बात क्लियर है क्या बेटा? ये सुनो, तो चलो आइसोलेट प्लाज्मिड। चलो मैंने प्लाज्मिड आइसोलेट कर लिया। अब मुझे वो जीन इसके अंदर इंसर्ट करना पड़ेगा। क्या करना पड़ेगा? अरे बोलो रे, क्या करना पड़ेगा? कट करना पड़ेगा इसको यार, ठीक है। अगर मुझे इसको इसके अंदर इंसर्ट करना है तो पहले इस डीएनए को ओपन तो करना पड़ेगा ना, मतलब इसको कट करना पड़ेगा। बात क्लियर है क्या बेटा? यस नो? तो second, cut DNA, cut DNA मतलब प्लाज्मिड। बात क्लियर है बेटा? कट डीएनए। चलो मैंने डीएनए को कट कर दिया। अब इसके अंदर इंसर्ट द जीन। बात क्लियर है क्या बेटा? Third, insert gene, insert gene, insert gene. बात क्लियर है क्या बेटा? यस नो? तो अभी अपना प्लाज्मिड है, उसके अंदर ये जीन मैंने इंसर्ट कर दिया। इंसर्ट किया, लेकिन पेस्ट भी तो करना पड़ेगा ना बेटा। नेचुरली सोचो, फोर्थ क्या करना पड़ेगा बेटा? पेस्ट करना पड़ेगा। क्या करना पड़ेगा? पेस्ट करना पड़ेगा। तो ये प्लाज्मिड है, और उसके अंदर अपना जीन पेस्ट हो चुका है। और अब मैं इसको वापस से किसके अंदर भेज सकता हूं? इकोलाई। किसके अंदर भेज सकता हूं बेटा? इकोलाई। बात क्लियर है कि बेटा? यस और नो? कोई दिक्कत इन बातों को समझ गए, सारी बात क्लियर है? अरे हाँ के ना, तो ध्यान सुनेगा बेटा, बिल्कुल ठीक है। मतलब क्या अपन अपने जीन को डायरेक्टली थ्रो कर सकते हैं क्या? नहीं। क्या उसको मेन डीएनए का पार्ट बना सकते हैं क्या? नहीं। तो अपन जीन को हमेशा किसके अंदर इंसर्ट करके भेजते हैं? प्लाज्मिड। किसके अंदर इंसर्ट करके भेजते हैं? प्लाज्मिड। बात क्लियर बेटा? क्यों आपने प्लाज्मिड को आइसोलेट किया, कट द प्लाज्मिड, जीन को इंसर्ट किया और बेसिकली क्या किया बेटा? पेस्ट करके वापस से किसके अंदर भेजा बेटा? इकोलाई। किसके अंदर भेजा बेटा? इकोलाई। किसके अंदर भेजा बेटा? इकोलाई। बात क्लियर के बेटा? तो ध्यान सुनिए बेटा, ये इकोलाई, ठीक है, ध्यान सुनना बेटा जो अब मैं समझाने जा रहा हूं। इकोलाई ये उसका मेन डीएनए और ये बेसिकली अपना इंसुलिन जीन है। क्या है बेटा? अपना इंसुलिन जीन। बात क्लियर बेटा? तो इंसुलिन जीन को उसके अंदर भेजने के लिए आप किसका इस्तेमाल करोगे? मेन डीएनए का या प्लाज्मिड का? प्लाज्मिड का। बात क्लियर है बेटा? ये सुनो, तो इंसुलिन जीन, तो ये इंसुलिन जीन है बेटा, ये सुनो, तो insulin gene is our desired gene. Insulin gene क्या है अपना? डिजायर्ड जीन। इंसुलिन जीन क्या है अपना? डिजायर्ड जीन। डिजायर्ड जीन क्यों बोला? क्योंकि मैं चाहता हूं कि मेरा जीन उस ऑर्गेनिज्म में जाए, that's why it is called desired gene. बात क्लियर है बेटा? ये सुनो, क्या I want कि इंसुलिन का जीन इकोलाई के अंदर जाए, that's why it is called as desired gene. क्या बोलते हैं उसको बेटा? डिजायर्ड जीन। बात क्लियर है बेटा? ये सुनो, तो insulin gene is nothing but desired gene. बोलो इसको इकोलाई के अंदर पहुंचाना है, क्या मेन डीएनए का यूज करोगे क्या? नहीं। किसका इस्तेमाल करोगे? प्लाज्मिड। किसका इस्तेमाल करोगे बेटा? प्लाज्मिड। तो ये प्लाज्मिड है। बात क्लियर है क्या बेटा? प्लीज बिल्कुल ध्यान सुनिएगा हर एक बात को। तो ये प्लाज्मिड है, आपने बेसिकली प्लाज्मिड को पहले क्या किया? कट, फिर उसके अंदर जीन को क्या किया? इंसर्ट, फिर क्या किया? पेस्ट। बात क्लियर है क्या बेटा? ये सुनो, तो ये प्लाज्मिड है और उसके अंदर ये इंसुलिन का जीन इंसर्ट किया। तो जिसके अंदर इंसुलिन का जीन इंसर्ट करोगे, ओरिजिनल डीएनए का कॉम्बिनेशन सेम या चेंज? चेंज, क्योंकि भाई नया सीक्वेंस ऐड हुआ ना बेटा, ये सुनो, जैसे ही आपने प्लाज्मिड के अंदर इंसुलिन का जीन इंसर्ट किया, ओरिजिनल डीएनए का कॉम्बिनेशन सेम या चेंज? चेंज। बात क्लियर है क्या बेटा? ये सुनो, चेंज हो गया, that's why it is called as recombinant DNA, that's why it is called as recombinant DNA, that's why it is called as recombinant DNA. बात क्लियर है क्या बेटा? ये सुनो, तो रिकॉम्बिनेंट डीएनए किसको बोलते हैं बेटा? प्लाज्मिड प्लस डिजायर्ड जीन। वापिस से रिकॉम्बिनेंट डीएनए किसको बोलते हैं बेटा? Plasmid plus desired gene, plasmid plus desired gene, plasmid plus desired gene is called as recombinant DNA, is called as recombinant DNA. बात क्लियर है क्या बेटा? ये सुनो, तो ध्यान सुनो बेटा, इंसुलिन क्या था अपना? डिजायर्ड जीन, उसको अपन ने किसके अंदर इंसर्ट किया? प्लाज्मिड। जैसे इस जीन को इसके अंदर इंसर्ट किया, प्लाज्मिड का कॉम्बिनेशन सेम या change? Change. That's why now this DNA is called recombinant DNA, now this DNA is called recombinant DNA, now this DNA is called recombinant DNA. बात क्लियर है क्या बेटा? यस और नो? कोई दिक्कत इन बातों को समझ गए? सारी बात क्लियर है। अब हम इस रिकॉम्बिनेंट डीएनए को इकोलाई के अंदर भेजेंगे। रिकॉम्बिनेंट डीएनए को किसके अंदर भेजेंगे बेटा? इकोलाई। बात है बेटा, तो ध्यान सुनना, मतलब हमने अपने डिजायर्ड जीन को इकोलाई के अंदर भेजने के लिए किसका इस्तेमाल किया? प्लाज्मिड। मतलब अपन, हमने अपने डिजायर्ड जीन को इकोलाई तक पहुंचाने के लिए व्हीकल की तरह किसका इस्तेमाल किया? प्लाज्मिड। तो plasmid is called as vehicle, plasmid is called as vehicle, और it is called as vector, और it is called as vector, और it is called as vector, और it is called as carrier, और it is called as carrier. बात क्लियर है क्या बेटा? यस और नो? तो मैं वेक्टर बोलूं, मैं कैरियर बोलूं, मैं बेसिकली व्हीकल बोलूं, सबका मीनिंग क्या है बेटा? सेम। बात क्लियर है बेटा? मतलब बेसिकली प्लाज्मिड के अंदर हम हमारे डिजायर्ड जीन को बिठा के ऑर्गेनिज्म के अंदर भेजने वाले हैं। बात क्लियर है क्या बेटा? So this plasmid is acting as vector, plasmid is acting as a vector. बात क्लियर है क्या बेटा? यस और नो? बेटा वेक्टर किसको बोलते हैं बेटा? कैरियर को बोलते हैं। किसको बोलते हैं बेटा? कैरियर। फॉर एग्जाम्पल आप अभी ह्यूमन हेल्थ एंड डिसीज भी साइमल्टेनियसली पढ़ रहे हो बेटा, वहां पे मलेरिया करके एक डिसीज आएगा बेटा। Malaria is caused by plasmodium, but उसको कैरी करके कौन लेके जाता है? फीमेल एनोफिलस मॉस्किटो। बात है बेटा। तो जो कैरियर होता है they can be called as vector, they can be called as vector, they can be called as vector. बात क्लियर है कि बेटा? यस और नो? तो बेटा प्लाज्मिड के लिए क्या क्या टर्म इस्तेमाल किए जाते हैं बेटा? व्हीकल या फिर वेक्टर या फिर कैरियर। बात है बेटा। सो मैं कैरियर बोलूं, मैं व्हीकल बोलूं, मैं वेक्टर बोलूं, सबका मीनिंग सेम होता है, सबका मीनिंग सेम होता है। बात क्लियर है क्या बेटा? यस और no? So plasmid is nothing but vehicle, it is nothing but vector, it is nothing but carrier. बात है बेटा। एक बार एक क्वेश्चन पूछा था कि who is known as taxi for desired gene. Taxi क्या है? व्हीकल है। व्हीकल मतलब कौन है? प्लाज्मिड है। बात क्लियर है क्या बेटा? यस और नो? फिर समरी में दिया है ferry for desired gene. Ferry, ferry का मतलब होता है बोट। बात क्लियर है बेटा? सो फेरी मतलब बोट, बोट क्या है? व्हीकल है। तो व्हीकल मतलब कौन होते हैं? वेक्टर। मतलब कौन होते हैं बेटा? कैरियर। कौन होते हैं बेटा? कैरियर। बात क्लियर है क्या बेटा? यस और नो? ध्यान सुना हर एक बात को बेटा। सो आज के बाद से मैं वेक्टर बोलूं मतलब व्हीकल मतलब कैरियर मतलब प्लाज्मिड। बात क्लियर है कि बेटा? सो मैं वेक्टर बोलूं, मैं व्हीकल बोलूं, मैं कैरियर बोलूं, सबका मीनिंग प्लाज्मिड, सबका मीनिंग प्लाज्मिड इस वक्त। बात क्लियर है कि बेटा? यस और नो? कोई दिक्कत इन बातों को समझ, सारी बात क्लियर है? अरे हाँ कि ना? ध्यान सुनो बेटा। बेटा डिजायर्ड जीन, अगर प्लाज्मिड व्हीकल है तो उसके अंदर बैठ के कौन गया? डिजायर्ड जीन। मतलब डिजायर्ड जीन कौन है? व्हीकल है या पैसेंजर है? पैसेंजर है। बात क्लियर है क्या बेटा? ये सुनो तो ध्यान सुनो बेटा। बेटा डिजायर्ड जीन को ही बोला जाता है पैसेंजर डीएनए। क्या बोला जाता है बेटा? पैसेंजर डीएनए। क्या बोला जाता है बेटा? पैसेंजर डीएनए। कारण अगर प्लाज्मिड व्हीकल है तो उसके अंदर अपन ने किसको बिठाया है? अपने डिजायर्ड जीन को। बात क्लियर है कि बेटा? ये सुनो तो मैं आज के बाद से डिजायर्ड जीन बोलो या पैसेंजर डीएनए बोलो, दोनों का मीनिंग सेम होता है। बात क्लियर है कि बेटा? ये सुनो, ध्यान सुनो। क्या ये पैसेंजर पहले से प्लाज्मिड में था क्या? नहीं, अपन ने इंसर्ट किया, मतलब ये एक नया पार्ट इंसर्ट किया, नया इंसर्ट किया, that's why it is also called as alien DNA. क्या बोलते हैं उसको बेटा? एलियन डीएनए, और it is called as foreign DNA, और it is called as foreign DNA, foreign DNA. बात क्लियर है कि बेटा? ये सुनो तो बेटा डिजायर्ड जीन के लिए किताब में अलग-अलग जगह पे अलग-अलग वर्ड इस्तेमाल किए हैं। तो डिजायर्ड जीन को मैं क्या क्या बोल सकता हूं बेटा? पैसेंजर डीएनए, या फिर क्या बोल सकता हूं बेटा? एलियन डीएनए, या फिर क्या बोल सकता हूं बेटा? फॉरेन डीएनए। बात क्लियर है कि बेटा? ये सुनो तो मैं फॉरेन डीएनए बोलूं, पैसेंजर डीएनए बोलूं, एलियन डीएनए बोलूं, सबका मीनिंग डिजायर्ड जीन, सबका मीनिंग डिजायर्ड जीन होता है। बात क्लियर है कि बेटा? ये सुनो तो किताब में अलग-अलग जगह ना अलग-अलग लैंग्वेज इस्तेमाल की है। बात क्लियर बेटा? सो मैंने पैसेंजर डीएनए बोला या फिर फॉरेन डीएनए बोला या फिर एलियन डीएनए बोला, सबका मीनिंग क्या होता है बेटा? डिजायर्ड जीन। सबका मीनिंग क्या होता है बेटा? डिजायर्ड जीन। बात क्लियर बेटा? मैंने वेक्टर बोला, मैंने व्हीकल बोला, मैंने कैरियर बोला, सबका मीनिंग क्या होता है बेटा? प्लाज्मिड। सबका मीनिंग क्या होता है बेटा? प्लाज्मिड। सबका मीनिंग क्या होता है बेटा? प्लाज्मिड। बात क्लियर है बेटा? ये सुनो, and desired gene plus plasmid is called as rDNA, is called as rDNA, is called as rDNA. बात बेटा, सो रिकॉम्बिनेंट डीएनए किसको बोलेंगे बेटा? Desired gene, desired gene plus plasmid, desired gene plus plasmid, मतलब desired gene plus vector, plus desired gene plus vector is basically called as rDNA, is called as rDNA. R मतलब रिकॉम्बिनेंट डीएनए, आर मतलब रिकॉम्बिनेंट डीएनए। बात क्लियर है कि बेटा? ये सुनो, वापिस एक बार समझाता हूं, ध्यान सुने करें। मैं चाहता था ह्यूमन में से इंसुलिन का जीन इकोलाई में डालो, ह्यूमन में से इंसुलिन का जीन इकोलाई में डालो। बात बेटा, तो insulin is my desired gene, insulin is my desired gene. मैं दो बातें समझा, क्या मैं इस जीन को डायरेक्टली थ्रो कर सकता हूं क्या? नहीं। ऐसा किया तो क्या वो किसी भी डीएनए का पार्ट बनेगा क्या? नहीं। दूसरी बात मैंने ये समझा था कि मैं उसको मेन डीएनए का पार्ट नहीं बना सकता, क्योंकि जैसे ही मैंने मेन डीएनए निकाला वो ऑर्गेनिज्म मर जाएगा। बदले बेटा, इसलिए मैं उसको किसका पार्ट बना सकता हूं? प्लाज्मिड। किसका पार्ट बना सकता हूं बेटा? प्लाज्मिड। बता बेटा, so this is our desired gene and this is plasmid. तो प्लाज्मिड को ही अपन बोलते बेटा वेक्टर, या फिर बोलते व्हीकल, या फिर बोलते कैरियर। बता बेटा वापिस से प्लाज्मिड के लिए क्या क्या वर्ड इस्तेमाल करते बेटा? वेक्टर या फिर कैरियर या फिर व्हीकल। तो मैं वेक्टर बोलूं, मैं कैरियर बोलूं, मैं व्हीकल बोलूं, सबका मीनिंग सेम होता है। बात क्लियर है कि बेटा?
Now desired gene, desired gene अगर बेसिकली प्लाज्मिड वेक्टर है तो उसके अंदर बैठ के कौन जा रहा है? डिजायर्ड जीन। तो अगर desired gene is called as passenger DNA और it is called as alien DNA और it is called as foreign DNA. बात क्लियर है बेटा? सो मैं फॉरेन डीएनए बोलूं, मैं एलियन डीएनए बोलूं, मैं पैसेंजर डीएनए बोलूं, सबका मीनिंग क्या होता है बेटा? Desired gene. सबका मीनिंग क्या होता है बेटा? Desired gene. सबका मीनिंग क्या होता है बेटा? Desired gene. बात क्लियर बेटा? And desired gene plus vector is called as rDNA, is called as rDNA. अकेले डिजायर्ड जीन को भी आरडीएनए नहीं बोलते, अकेले प्लाज्मिड को भी आरडीएनए नहीं बोलते। जब डिजायर्ड जीन प्लाज्मिड के अंदर इंसर्ट हो जाता है तभी उसको अपन क्या बोलते हैं बेटा? आरडीएनए। क्या बोलते हैं उसको बेटा? आरडीएनए। क्या बोलते हैं उसको बेटा? आरडीएनए। बात क्लियर बेटा? सो आरडीएनए, आरडीएनए का मतलब क्या बेटा? डिजायर्ड जीन प्लस वेक्टर। क्या बोला बेटा? डिजायर्ड जीन प्लस वेक्टर। क्या बोला बेटा? डिजायर्ड जीन प्लस वेक्टर। बात बेटा, then that is called as rDNA, then that is called as rDNA. बात बेटा, यस नो? तो ध्यान सुनो बेटा, अब अपन इस आरडीएनए को किसके अंदर इंसर्ट करेंगे? इकोलाई। तो अगर आरडीएनए को इकोलाई में इंसर्ट कर दिया, देखो बेटा मैं इधर इंसुलिन का जीन भी बना रहा हूं, सो आरडीएनए को इकोलाई के अंदर इंसर्ट कर दिया, now this E coli is called recombinant host. क्या बोलते हैं उसको बेटा? रिकॉम्बिनेंट होस्ट। क्या बोलते हैं उसको बेटा? रिकॉम्बिनेंट होस्ट। क्या बोलते हैं उसको बेटा? रिकॉम्बिनेंट होस्ट। बात बेटा, तो जिसके पास आरडीएनए है उस होस्ट को क्या बोलेंगे बेटा? रिकॉम्बिनेंट होस्ट। क्या बोलेंगे उसको बेटा? रिकॉम्बिनेंट होस्ट। बात क्लियर है क्या बेटा? यस और नो? कोई दिक्कत इन बातों को समझ के, सारी बातें क्लियर है? अरे हाँ के ना, तो लिखो बेटा note, desired gene is equal to passenger DNA is equal to alien DNA is equal to foreign DNA. बात क्लियर है क्या बेटा? सो मैं डिजायर्ड जीन बोलूं, मैं पैसेंजर डीएनए बोलूं, मैं एलियन डीएनए बोलूं, मैं फॉरेन डीएनए बोलूं, सबका मीनिंग सेम होता है। बात क्लियर है क्या बेटा? Yes और no? Then basically plasmid, plasmid के लिए क्या क्या वर्ड इस्तेमाल किया बेटा? व्हीकल या फिर कैरियर या फिर वेक्टर। वापस बोलो बेटा, व्हीकल, कैरियर, वेक्टर। बात बेटा, सो मैं वेक्टर बोलूं, मैं व्हीकल बोलूं, मैं कैरियर बोलूं, सबका मीनिंग प्लाज्मिड होता है, सबका मीनिंग प्लाज्मिड होता है। बात बेटा, and desired gene plus rDNA, वापस से क्या बोला मैंने? Desired gene plus rDNA, sorry, desired gene plus plasmid is called rDNA, is called rDNA, is called rDNA. बात बेटा, और आरडीएनए जिसके अंदर इंसर्ट किया उस होस्ट को अपन क्या बोलेंगे बेटा? रिकॉम्बिनेंट होस्ट। क्या बोलेंगे उसको बेटा? रिकॉम्बिनेंट होस्ट। क्या बोलेंगे उसको बेटा? रिकॉम्बिनेंट होस्ट। बात क्लियर है क्या बेटा? यस और नो? कोई दिक्कत इन बातों को समझ, सारी बात क्लियर है? अरे हाँ के ना, तो ध्यान सुने का बात को, ठीक है बेटा। अपन जेनेटिक इंजीनियरिंग का ना एक एक्सपेरिमेंट बना लेते हैं और उसी एक्सपेरिमेंट के अंदर ना मैं पूरा चैप्टर भी कंप्लीट कर लूंगा। बात क्लियर बेटा? तो ध्यान सुनो बेटा, इंसुलिन जीन अपना डिजायर्ड जीन था एंड बेसिकली ये प्लाज्मिड है। इंसुलिन जीन डिजायर्ड जीन है। डिजायर्ड जीन के लिए क्या क्या वर्ड इस्तेमाल कर सकते हैं बेटा? पैसेंजर डीएनए या फिर एलियन डीएनए या फिर फॉरेन डीएनए। बात बेटा याद रखो बेटा, टेक्स्ट बुक में ना अलग अलग पेज पे अलग अलग वर्ड इस्तेमाल किया, आप कंफ्यूज नहीं होना। बात बेटा, फॉरेन डीएनए बोला, पैसेंजर डीएनए बोला, एलियन डीएनए बोला, वहां पे सीधा लिख दो डिजायर्ड जीन। बात क्लियर है क्या बेटा? Then basically plasmid, plasmid is nothing but vehicle और वेक्टर और कैरियर। बात क्लियर है क्या बेटा? यस और नो?
And desired gene plus vector is called as rDNA, is called as rDNA. क्या बोलते हैं उसको बेटा? आरडीएनए। बात क्लियर है बेटा? यस नो? आरडीएनए को जैसे होस्ट में इंसर्ट कर दिया, now that is called as recombinant host, now that is called as recombinant host, now that is called as recombinant host. बात क्लियर है बेटा? यस नो? कोई दिक्कत इन बात को सुनो, ध्यान सुना। हमने क्या सोचा था, ह्यूमन में से इंसुलिन का जीन किसके अंदर डालेंगे बेटा? इकोलाई। तो ह्यूमन में से जीन निकालने का है तो human is a donor, human is a donor, human is a donor. बात क्लियर है बेटा? ये सुनो, क्योंकि अपन ह्यूमन में से इंसुलिन का जीन निकाल के इकोलाई में डालने वाले, तो ह्यूमन क्या हो गया बेटा? डोनर। ह्यूमन क्या हो गया बेटा? डोनर। बात क्लियर है बेटा? ये सुनो, अब इंसुलिन का जीन डालने वाले, तो इंसुलिन का gene is our desired gene, insulin का gene is our desired gene, insulin का gene is our desired gene, desired gene. बात क्लियर है क्या बेटा? ये सुनो प्लीज, बिल्कुल ध्यान सुना रहे बात, ठीक है। तो ह्यूमन इज डोनर, उसमें से अपने को कौन सा जीन चाहिए? इंसुलिन का जीन। बात क्लियर बेटा? दैट इज डिजायर्ड जीन। बात बेटा, अब वो डिजायर्ड जीन को डालने किसके अंदर वाले? इकोलाई। तो E coli is called as host या फिर रिसिपिएंट, होस्ट या फिर रिसिपिएंट, रिसिपिएंट। बात क्लियर है क्या बेटा? ये सुनो, कोई दिक्कत इन बात को समझ रहे, सारी बात क्लियर है। तो जिससे जीन निकाला दैट इज कॉल्ड डोनर, और जिसमें डालने वाले हो दैट इज कॉल्ड होस्ट। बात क्लियर बेटा? वापस से, जिससे जीन निकाला दैट इज कॉल्ड डोनर, और जिसके अंदर डालना है उसको अपन क्या बोलेंगे बेटा? होस्ट। क्या बोलेंगे उसको बेटा? होस्ट। और जिस जीन को इंसर्ट करना चाहते हो that is called as desired gene, that is called as desired gene. बात क्लियर है बेटा? ये सुनो, तो ध्यान सुनो बेटा, steps involved in genetic engineering experiment, steps in genetic engineering और आरडीएनए एक्सपेरिमेंट, एक्सपेरिमेंट। बात क्लियर है क्या बेटा? ये सुनो, ध्यान सुनेगा एक बात को, अपन कैसे स्टेप्स डिजाइन करते हैं ध्यान सुनेगा बेटा, ठीक है। सो जेनेटिक इंजीनियरिंग को ही अपन बोलते हैं रिकॉम्बिनेंट डीएनए टेक्नोलॉजी। बात क्लियर है क्या बेटा? ये सुनो, तो जेनेटिक इंजीनियरिंग के अंदर क्या-क्या स्टेप्स इन्वॉल्व होते हैं वो देखते हैं। पहले तो मैं चाहता हूं ह्यूमन में से इंसुलिन का जीन इकोलाई में डालने पड़े, उसके लिए तो पहले ह्यूमन ही ढूंढना पड़ेगा बेटा। कौन ह्यूमन अपना इंसुलिन का जीन देगा? अगर मैंने आपको बोला कि भाई बेटा आपका मुझे इंसुलिन का जीन चाहिए, मतलब आपका ऑपरेशन करना पड़ेगा, आपके पैंक्रियास से एक सेल निकालना पड़ेगा, फिर उसमें से इंसुलिन का जीन निकालना पड़ेगा, बराबर है कि नहीं बेटा? तो कोई भी डोनर इतना आसानी से नहीं मिलता। बात क्लियर है कि बेटा? यस नो? तो first step is basically selection of donor and host, selection of donor and host. बात क्लियर है कि बेटा? Yes no? So selection of, selection of donor and host, selection of donor and host. बात क्लियर है कि बेटा? डोनर एंड होस्ट, क्लियर है क्या? अरे हाँ के ना, तो ध्यान सुनेगा बेटा। तो जेनेटिक इंजीनियरिंग में सबसे पहला स्टेप आपको मिलना पड़ेगा, डोनर मिलेगा तो ही तो जीन मिलेगा, तो ही तो होस्ट में इंसर्ट करोगे। बात क्लियर है कि बेटा? Yes no? So that's basically, अगर मान लो मैं प्लांट में से कोई जीन फंगाई में डालना चाहता हूं, तो यहाँ पे डोनर कौन हो गया? प्लांट। और होस्ट कौन हो गया? फंगाई। अगर मैं एनिमल में से कोई जीन प्लांट में डालना चाहता हूं तो डोनर कौन हो गया बेटा? एनिमल। और बेसिकली आई मीन होस्ट कौन हो गया बेटा? प्लांट। बात क्लियर है कि बेटा? यस नो? कोई दिक्कत इन बातों को समझ, सारी बात क्लियर। तो सबसे पहला step is selection of donor and host, selection of donor and host. बात क्लियर है कि बेटा? यस नो? सेकंड, ध्यान सुनो बेटा, मान लो आपको एक दिलदार व्यक्ति मान ने बोल दिया कि ठीक है मैं डोनर बनने के लिए तैयार हूं, बात बेटा, तो आप क्या करोगे? आपको इंसुलिन का जीन चाहिए, कहां से निकालोगे? पेंक्रियास से। तो आप क्या करोगे? पेंक्रियाटिक सेल निकालोगे। अब सेल में क्या सिर्फ इंसुलिन का जीन है क्या? नहीं, उसके पास तो सारे डीएनए है। मतलब ह्यूमन सेल बोला मतलब 46 डीएनए मिलेंगे। बात क्लियर है कि बेटा? ये सुनो, तो मतलब आपको सेल में से क्या निकालना पड़ेगा? डीएनए। क्या निकालना पड़ेगा? डीएनए। बात है बेटा। तो second step is isolation of DNA, isolation of DNA from donor, isolation of DNA from donor, from donor. बात क्लियर है कि बेटा? ये सुनो, तो बेटा जेनेटिक इंजीनियरिंग के 10 स्टेप। सबसे पहला step selection of donor and host. Second, donor में से क्या आइसोलेट करेंगे? डीएनए। क्या आइसोलेट करेंगे? डीएनए। क्या आइसोलेट करेंगे? डीएनए। बात है बेटा। चलो, आपने पेंक्रियाटिक सेल से डीएनए निकाला, कितने डीएनए मिलेंगे? 46 डीएनए। ह्यूमन सेल है भाई, कितने डीएनए मिलेंगे? 46 डीएनए। क्या ये सारे के सारे सेल पे इंसुलिन का जीन, आई मीन सारे के सारे डीएनए पे इंसुलिन का जीन होगा क्या? नहीं, कोई एक पे होगा। बात क्लियर है कि बेटा? ये सुनो, तो वो कोई एक कौन सा है वो पहचानना पड़ेगा। और अगर मान लो एक डीएनए है, मान लो कि डीएनए नंबर 1 है, क्या इस डीएनए पे सिर्फ इंसुलिन का जीन होगा क्या? नहीं, बहुत सारे जीन होंगे। तो दस बहुत सारे जीन होंगे, उसमें से एक जीन कौन सा होगा बेटा? इंसुलिन का। बात क्लियर है क्या बेटा? मतलब आपको बेसिकली डीएनए आइसोलेट करने के बाद भी क्या आइसोलेट करना पड़ेगा? जीन आइसोलेट करना पड़ेगा। क्या आइसोलेट करना पड़ेगा? जीन आइसोलेट करना पड़ेगा। बात क्लियर है बेटा? क्योंकि अगर मैंने ह्यूमन सेल से डीएनए निकाले, कितने डीएनए मिलेंगे? 46 डीएनए। क्या वो सारे के सारे 46 डीएनए पे इंसुलिन का जीन है क्या? नहीं, कोई एक आध पे रहेगा। बराबर है बेटा। वो कोई एक आध पे भी मान लो, क्या पूरा का पूरा डीएनए इंसुलिन होगा क्या? नहीं, उसमें से एक छोटा सा सेगमेंट होगा जो इंसुलिन का जीन होगा। बात क्लियर बेटा? So third is basically isolation of desired gene, isolation of desired gene, isolation of desired gene, desired gene, desired gene. बात क्लियर है क्या बेटा? ये सुनो, कोई दिक्कत इन बातों को समझ तो ध्यान सुनो बेटा। जेनेटिक इंजीनियरिंग में क्या-क्या स्टेप्स होते हैं? सबसे पहला selection of donor and host. बेटा जो मैं स्टेप्स बोल रहा हूं स्टेप्स याद रखो ताकि पूरा प्रोसेस समझ में आए, ठीक है। पहला स्टेप क्या बोला बेटा? Selection of donor and host. बात है बेटा। सेकंड क्या आइसोलेट करना पड़ेगा? डीएनए डोनर में से। डीएनए मिलेगा क्या? डायरेक्टली इंसुलिन का जीन मिलेगा क्या? नहीं, 46 डीएनए मिलेंगे, उसमें से इंसुलिन का जीन निकालना पड़ेगा। तो next step is isolation of desired gene, isolation of desired gene, isolation of desired gene. बात क्लियर है क्या बेटा? ये सुनो, कितने जीन मिलेंगे यार? एक ही मिलेगा। पूरा आपने डोनर ढूंढा इतना मुश्किल से, उसमें से सेल निकाला, उसमें से डीएनए निकाला, उसमें से जीन निकाला, लेकिन कितने जीन मिले? एक। अगर मैंने उस एक जीन के साथ अपना जेनेटिक इंजीनियरिंग का एक्सपेरिमेंट शुरू कर दिया और मेरा एक्सपेरिमेंट फेल हो गया तो जीन कोई काम आएगा क्या? नहीं। फिर वापस से डोनर ढूंढना पड़ेगा, फिर वापस से सेल निकालना पड़ेगा, फिर वापस से डीएनए निकालना पड़ेगा, फिर वापस से जीन निकालना पड़ेगा और फिर वापस करना पड़ेगा। तो ऐसा बार बार कोई डोनर मिलेगा क्या? नहीं। मतलब समझदारी इसमें है कि एक बार अगर अपने को जीन मिला तो अपने को उस जीन की कॉपीज बना लेनी चाहिए। उस जीन की क्या बना लेनी चाहिए बेटा? कॉपीज। बात ले बेटा, तो जीन की कॉपी बनाना इज कॉल्ड जीन एम्प्लीफिकेशन। क्या बोलते हैं उसको बेटा? जीन एम्प्लीफिकेशन। क्या बोलते हैं उसको बेटा? जीन एम्प्लीफिकेशन। क्या बोलते हैं उसको बेटा? Gene amplification. एम्प्लीफिकेशन। बात क्लियर है क्या बेटा? ये सुनो, कोई दिक्कत नहीं इन बातों को समझ तो ध्यान सुनो बेटा। जेनेटिक इंजीनियरिंग के एक्सपेरिमेंट में सबसे पहला स्टेप क्या बताया बेटा? Selection of donor and host. बात क्लियर बेटा। Second step isolation of DNA. मैंने डोनर में से डीएनए निकाला, मान लो ह्यूमन डोनर था, कितने डीएनए मिले? 46 डीएनए। क्या मुझे 46 डीएनए का काम है क्या? नहीं, मुझे इंसुलिन का काम है। तो अब उस डीएनए में से क्या निकालना पड़ेगा? इंसुलिन जीन। कितने जीन मिले? एक ही जीन मिला। लेकिन अब एक जीन मिला तो मुझे इस जीन की क्या बनानी चाहिए? कॉपीज। जीन की क्या बनानी चाहिए बेटा? कॉपीज। जीन की क्या बनानी चाहिए बेटा? कॉपीज। तो जीन की कॉपीज बनाना इज कॉल्ड जीन एम्प्लीफिकेशन। क्या बोलते हैं उसको बेटा? जीन एम्प्लीफिकेशन। बात है बेटा कि जीन की कॉपीज बनाना, जीन की कॉपीज बनाना। बात क्लियर है क्या बेटा? तो जीन की कॉपीज बनाना इज कॉल्ड एज जीन एम्प्लीफिकेशन। क्या बोलते हैं उसको बेटा? Gene amplification. बात क्लियर है क्या बेटा? ये सुनो, अब यहां देखो, चलो जीन एम्प्लीफिकेशन कर ले। अब आपके पास बहुत सारे डिजायर्ड जीन है, मतलब आपके पास डिजायर्ड जीन की बहुत सारी कॉपीज है। अब आप अपना एक्सपेरिमेंट शुरू करना चाहते हो, अब आप अपना एक्सपेरिमेंट शुरू करना चाहते हो, बात क्लियर है कि बेटा? तो ध्यान सुनो, तो उसके लिए जीन तैयार है, अब क्या चाहिए? वेक्टर चाहिए। क्या चाहिए बेटा? वेक्टर। बात क्लियर बेटा? So fifth is basically selection of vector, selection of vector, selection of vector. बात क्लियर है कि बेटा? ये सुनो, सिलेक्शन ऑफ वेक्टर। बात क्लियर है कि बेटा? अब यहां ध्यान, प्लाज्मिड, पहली बात तो इकोलाई माइक्रो ऑर्गेनिज्म है, क्या वो आंख से दिखता है क्या? नहीं। उसका भी प्लाज्मिड, मतलब वो तो आंख से दिखने ही नहीं वाला। जीन इतना छोटा सा पड़ा, आंख से दिखता है क्या? नहीं। अब मेरे पास वेक्टर है, मेरे पास जीन है, मैंने इस जीन को वेक्टर में डाला, इंसर्ट हुआ कि नहीं हुआ कैसे पता चलेगा? अरे भाई, क्योंकि एक वेक्टर को मैं हाथ में ले नहीं सकता, एक जीन को मैं हाथ में ले नहीं सकता, तो एक जीन को मैंने वेक्टर में डाला, वो गया कि नहीं गया कैसे पता चलेगा? नहीं पता चलेगा। बात क्लियर है कि बेटा? ये सुनो, तो that's basically selection of vector. Vector को पहले सिलेक्ट करना पड़ेगा। बात क्लियर है कि बेटा? ध्यान सुनने का बेटा कि किस वेक्टर में अपना जीन गया, किस वेक्टर में अपना जीन गया। बात क्लियर है कि बेटा? ये सुनो, चलो तो बेटा six step is making rDNA, making rDNA, making rDNA. rDNA मतलब क्या?
बोलो रे अभी क्या बताया, आरडीएनए का मतलब क्या बताया? डिजायर्ड जीन प्लस वेक्टर। कि भाई आपने वेक्टर सिलेक्ट कर लिया, डिजायर्ड जीन है, तो उस डिजायर्ड जीन को वेक्टर के अंदर क्या करना पड़ेगा? इंसर्ट करना पड़ेगा। क्या करना पड़ेगा? इंसर्ट करना पड़ेगा। बात क्लियर है बेटा? तो सिलेक्शन ऑफ वेक्टर के बाद insertion of desired gene, insertion of desired gene, insertion of desired gene into vector, desired gene into vector, into vector. तो डिजायर्ड जीन को वेक्टर में इंसर्ट कर दिया तो बेटा क्या बन गया बेटा? आरडीएनए। क्या बन गया बेटा? आरडीएनए। क्या बन गया बेटा? आरडीएनए। बात क्लियर है क्या बेटा? ये सुनो, कोई दिक्कत इन बातों को समझ तो ध्यान सुने के बेटा, ठीक है। जेनेटिक इंजीनियरिंग के स्टेप, सबसे पहला क्या बताया बेटा? सिलेक्शन ऑफ डोनर। बेटा सारे स्टेप्स है ना सीक्वेंस वाइज ध्यान रखना, अपन उसी सीक्वेंस वाइज पूरे चैप्टर को कंप्लीट करने वाले हैं। यहां से बेटा सबसे पहला selection of donor and host, फिर डोनर में से क्या आइसोलेट किया? डीएनए। उसमें से क्या आइसोलेट किया? डिजायर्ड जीन। चलो डिजायर्ड जीन मिला, कितने मिले थे? एक ही मिला। मुझे क्या बनानी चाहिए इसकी कॉपीज, मतलब it is called gene amplification. क्या बोलते हैं उसको बेटा? जीन एम्प्लीफिकेशन। क्या बोलते हैं उसको बेटा? जीन एम्प्लीफिकेशन। चलो जीन एम्पलीफाई कर लिया, अब क्या चाहिए? वेक्टर चाहिए। तो next step selection of vector. मतलब बेटा अब जीन को वेक्टर के अंदर क्या करेंगे? इंसर्ट। इंसर्ट किया तो क्या बन गया बेटा? आरडीएनए। क्या बन गया बेटा? आरडीएनए। क्या बन गया बेटा? आरडीएनए। बात क्लियर के बेटा? ये सुनो, आरडीएनए को किसके अंदर डालोगे? अरे किसके अंदर डालोगे? डोनर के अंदर या होस्ट के अंदर? होस्ट के अंदर। बात क्लियर है कि बेटा? ये सुनो, तो seven step is insertion of rDNA into host, insertion of rDNA into host, insertion of rDNA into host, rDNA into host. बात क्लियर के बेटा कि अपन आरडीएनए को किसके अंदर इंसर्ट करने वाले बेटा? होस्ट। किसके अंदर इंसर्ट करने वाले बेटा? होस्ट। बात क्लियर है कि बेटा? ये सुनो, होस्ट कौन है? इकोलाई है यहाँ पे, है ना, भूल नहीं जाना बेटा। So insertion of rDNA into host, एक बार आरडीएनए होस्ट के अंदर चला गया, that is called recombinant host, that is called recombinant host, recombinant host, recombinant host. बात क्लियर है कि बेटा? ये सुनो, ध्यान सुनने का बेटा, ध्यान सुनना हर एक बात को। Insertion of rDNA into host, rDNA दिखता है क्या? नहीं। मान लो मैंने आरडीएनए लिया, क्या मैं ऐसा कर सकता हूं क्या? एक आरडीएनए एक इकोलाई इसके अंदर डाल दो, ऐसा नहीं हो सकता। इकोलाई को मैं हाथ में पकड़ ही नहीं सकता, तो इसलिए मैं क्या करूंगा, बहुत सारे इकोलाई लूंगा, आरडीएनए लूंगा, उसको थ्रो कर दूंगा, किसी ना किसी के अंदर चला जाएगा, किसी ना किसी के अंदर चला जाएगा। बात क्लियर है क्या बेटा? ध्यान सुनना। मैंने क्या किया, बहुत सारे इकोलाई लिए और आरडीएनए लिया, इसको इसके अंदर थ्रो कर दिया, वो किसी ना किसी अंदर के अंदर चला गया। किसके अंदर गया, क्या दिखेगा क्या? नहीं। मतलब अपने को पहचानना पड़ेगा कि रिकॉम्बिनेंट होस्ट कौन है। बात क्लियर है क्या बेटा? So next step is basically Identification of recombinant host, identification of recombinant host, कि भाई वो सारे इकोलाई में से रिकॉम्बिनेंट होस्ट कौन है, मतलब किसके अंदर अपना आरडीएनए गया। बात क्लियर बेटा, ठीक है। So identification, identification of recombinant host, of recombinant host, recombinant host. बात क्लियर है बेटा, ये सुनो कि वो कौन सा होस्ट है जिसके अंदर आरडीएनए गया, वो पहचानना पड़ेगा। बात क्लियर बेटा, चलो मान लो पहचान लिया, कैसे पहचानेंगे देखेंगे इस चैप्टर के अंदर। लेकिन मान लो आपने पहचान लिया, क्या करोगे? ये पूरी माथापच्ची क्यों की थी? ताकि इकोलाई क्या बनाए, इंसुलिन बनाए। इंसुलिन क्यों बनाना चाहते थे? डायबिटिक पेशेंट को ट्रीट करने के लिए। मतलब बेसिकली आपको कम इंसुलिन चाहिए, बहुत ज्यादा, बहुत ज्यादा। मतलब इकोलाई को, मतलब रिकॉम्बिनेंट होस्ट को लार्ज स्केल में ग्रो करना पड़ेगा। तो nine step is basically large scale culture of recombinant, large scale culture of recombinant, large scale culture of recombinant host, of recombinant host. बात क्लियर है क्या बेटा? रिकॉम्बिनेंट होस्ट मतलब कौन? जिसके अंदर आरडीएनए चला गया। बात क्लियर बेटा? तो अब उसका अपन लार्ज स्केल कल्चर करेंगे ताकि बहुत ज्यादा प्रमाण में अपने को इंसुलिन मिलेगा, ताकि बेसिकली अपन डायबिटिक पर्सन को सप्लाई कर सके। बात बेटा, so large scale culture of recombinant host. बात क्लियर है बेटा? चलो मैंने इकोलाई को लार्ज स्केल कल्चर पे ग्रो किया, मतलब रिकॉम्बिनेंट होस्ट को जिसके अंदर आरडीएनए गया उसको, ठीक है। सबको ग्रो करने की जरूरत नहीं है। क्या सब इंसुलिन बनाने वाले हैं क्या? नहीं, सिर्फ वही इकोलाई इंसुलिन बनाने वाला है जिसके अंदर आरडीएनए गया। तो मैंने उसी का लार्ज स्केल कल्चर किया, उसी का क्या किया बेटा? लार्ज स्केल कल्चर। बात क्लियर बेटा? अब लार्ज स्केल कल्चर किया, वो इंसुलिन बनाएगा, लेकिन क्या डायरेक्टली ले बेटा इंसुलिन, ऐसा थोड़ी होगा। अपने को उसके अंदर से इंसुलिन निकालना पड़ेगा, प्यूरिफाई करना पड़ेगा। बात बेटा, so purification of product is called downstream processing. क्या बोलते हैं उसको बेटा? डाउनस्ट्रीम प्रोसेसिंग। क्या बोलते हैं उसको बेटा? डाउनस्ट्रीम प्रोसेसिंग। क्या बोलते हैं उसको बेटा? डाउनस्ट्रीम प्रोसेसिंग। बात बेटा, सो डाउनस्ट्रीम प्रोसेसिंग का मतलब क्या है? प्यूरिफिकेशन ऑफ प्रोडक्ट। क्या है बेटा? Purification of product, purification of product, purification of product. बात लीजिए बेटा कि प्रोडक्ट को प्यूरिफाई करना, that is called is downstream processing. बात लीजिए बेटा, सो कोई भी जेनेटिक इंजीनियरिंग या फिर बेसिकली रिकॉम्बिनेंट डीएनए टेक्नोलॉजी के अंदर टोटल कितने स्टेप्स है बेटा? 10 स्टेप्स। मतलब बेटा आंख बंद करके मुंडी नीचे रख के रिकॉल करना। सबसे पहला selection of donor and host. Second, donor में से क्या आइसोलेट करूंगा? DNA. So second step isolation of DNA. Third, DNA निकाल लिया, उसमें से आइसोलेट डिजायर्ड जीन, फिर उस डिजायर्ड जीन की कॉपी बनानी, जीन एम्प्लीफिकेशन। मतलब बेटा next selection of vector. Next, अब इस जीन को किसके अंदर इंसर्ट करूंगा? वेक्टर। तो insertion of desired gene into vector to make rDNA.
अब इस आरडीएनए को किसके अंदर इंसर्ट करेंगे? होस्ट के अंदर। तो insert rDNA into host, that is called recombinant host. अब किसके अंदर गया पहचानना पड़ेगा। तो thus basically identification of recombinant host, identification of recombinant host. मतलब बेटा एक बार रिकॉम्बिनेंट होस्ट मिल गया, फिर उसका लार्ज स्केल कल्चर करके प्रोडक्ट को प्यूरिफाई करेंगे। बात बेटा, so large scale culture of the recombinant host and then downstream processing. क्या बोला मैंने? डाउनस्ट्रीम प्रोसेसिंग। क्या बोला मैंने? डाउनस्ट्रीम प्रोसेसिंग, मतलब प्रोडक्ट को प्यूरिफाई करने की process, that is called as downstream processing, that is called as downstream processing. बात क्लियर के बेटा? तो देखो बेटा आज के लेक्चर में क्या क्या देखा उसको मैं वाइंड अप करता हूं, ध्यान सुनना। BIOTECHNOLOGY, BIOTECHNOLOGY का मतलब क्या पता है बेटा? यूज ऑफ लिविंग ऑर्गेनिज्म और एंजाइम टू मेक अ प्रोडक्ट और अ प्रोसेस। उसका एक ब्रांच क्या है? जेनेटिक इंजीनियरिंग। जेनेटिक इंजीनियरिंग में तीन चीज कर सकते हो। पहला to modify a gene, second to insert a gene, third to repair a gene. कुछ भी किया तो ओरिजिनल डीएनए का कॉम्बिनेशन क्या हो जाएगा? Change. That's why it is called recombinant DNA technology. क्या बोलते हैं उसको बेटा? रिकॉम्बिनेंट डीएनए टेक्नोलॉजी। बात क्लियर है कि बेटा? यस सुनो, ध्यान सुनना। डिजायर्ड जीन, डिजायर्ड जीन के लिए मैंने क्या क्या वर्ड इस्तेमाल किए? बोलो रे बेटा, पैसेंजर डीएनए या फिर एलियन डीएनए या फिर फॉरेन डीएनए। प्लाज्मिड के लिए मैंने क्या क्या वर्ड इस्तेमाल किए? व्हीकल या फिर वेक्टर या फिर कैरियर। बात क्लियर बेटा? Desired gene plus vector is called, बोलो रे बेटा, desired gene plus vector is called rDNA. क्या बोलते हैं उसको बेटा? आरडीएनए। क्या बोलते हैं उसको बेटा? आरडीएनए। बात क्लियर है क्या बेटा? ये सुनो, जेनेटिक इंजीनियरिंग एक्सपेरिमेंट के अंदर टोटल कितने स्टेप्स है बेटा? 10 स्टेप्स। मतलब बेटा सबसे पहला selection of donor and host, मतलब बेटा second isolation of DNA from donor, third isolation of desired gene, fourth gene amplification. अब मेरे पास जीन की बहुत सारी कॉपीज है, किसके अंदर इंसर्ट करना है? Vector. So next selection of vector, मतलब इंसर्शन, फिर अब क्या करना है? Insertion of desired gene into vector, तो क्या बन गया? आरडीएनए। अब इस आरडीएनए को किसके अंदर इंसर्ट करना है? होस्ट के अंदर। तो insertion of rDNA into host, that host is called recombinant host. अब किसके अंदर आरडीएनए गया ये पहचानना पड़ेगा। सो आइडेंटिफाई रिकॉम्बिनेंट होस्ट, एक बार आइडेंटिफाई कर लिया फिर उसका लार्ज स्केल कल्चर करो, और लार्ज स्केल कल्चर करके फिर प्रोडक्ट का प्यूरिफाई करना। प्रोडक्ट को प्यूरिफाई करना is called downstream processing, is called downstream processing. बात क्लियर है कि बेटा? यस नो, एक बेसिक आइडिया आया बेटा। तो अब यहां से बेटा कल अपन basically first step, second step and third step देखेंगे कि भाई अपन डिजायर्ड जीन को कैसे आइसोलेट कर सकते हैं। बात क्लियर है कि बेटा? यस नो, ध्यान सुनना बेटा, चैप्टर मैक्सिमम एक नाइन टू टेन डेज में BIOTECHNOLOGY का फर्स्ट पार्ट कंप्लीट हो जाएगा और 5 लेक्चर में BIOTECHNOLOGY 2 कंप्लीट हो जाएगा। बात क्लियर है कि बेटा? तो इसलिए रोज के रोज का पढ़ते रहना। टर्मिनोलॉजी सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है। बात बेटा इमेजिनरी टॉपिक है इसलिए थोड़ा टर्मिनोलॉजी इंपॉर्टेंट है। आज जो लेक्चर किया उसको रिवाइज करो, जो भी डाउट्स है उसको डीएसपी में क्लियर करो। Till then stay tuned with IIB.